आज जब Mohammed Siraj ने पहली 16 बॉलें जो डाली उसमें पांच विकेट झटकी और उसमें से सिर्फ एक बॉल थी जो पूरी तरह से बैट पर आई थी श्रीलंकन बैटर के। इसका मतलब यह है कि बाकी सारी बॉलें डॉट और बची हुई बॉलों पर विकेट। और जो ओवरऑल उनका फिगर निकल कर आता है छः विकेट 21 रन, ये फिगर आज इसके बारे पूरी दुनिया बात कर रही है, आज इसके बारे पूरा इंटरनेट बात कर रहा है कि जिस तरह से Mohammed Siraj ने asia cup 2023 की ट्रॉफी rohit sharma के हाथ में रखी है अपनी अमेजिंग बॉलिंग परफॉर्मेंस के बाद, उसके बाद जो कॉन्फिडेंस बॉलर्स में आया, जो कॉन्फिडेंस पूरी टीम में आया है, उसने एक सवाल खड़ा करा है। सवाल ये कि क्या हमारे पेसर्स अब उस बेस्ट पेसर्स के लिस्ट में आ सकते हैं? जी हाँ, Asia Cup स्टार्ट होने से पहले कहीं ना कहीं हम कह रहे थे कि जो पाकिस्तान पेसर है, जो पाकिस्तान लाइनअप है, वो बहुत ज़्यादा मतलब मुश्किल ऐसा बॉलर जिसको आप खेलने में परेशानी हो, बहुत ज़्यादा परेशान करने वाले बॉलर, बहुत ज़्यादा तेज़ तर्रार बॉलर। लेकिन अब उसके बाद जिस तरह से हमारे बॉलर्स ने परफॉर्म करा है और जिस तरह से हमारे बैटर्स ने पाकिस्तान के बॉलर्स की धुनाई करी है, कहीं ना कहीं सवाल अब उल्टा ये आ गया है कि कहीं ऐसा तो नहीं कि इंडियन जो प्रिपेयर कर रहे हैं World Cup के लिए, उनकी प्रिपरेशन कुछ इतनी तगड़ी हो गई है कि आप चाहे नाम लें सिराज का, चाहे नाम लें बुमराह का, या शमी या शार्दुल या हार्दिक पांड्या, इन सब के, या फिर Kuldeep Yadav, या फिर आपको रविंद्र जडेजा, सिर्फ पेसर की बात नहीं होगी यहाँ पर, क्योंकि जब बॉलिंग अटैक की बात होती है तो पूरे के पूरे बॉलिंग अटैक की बात होती है। और Kuldeep Yadav को इस लिस्ट में मैं क्यों ना डालूं, क्योंकि Kuldeep Yadav इस साल सबसे ज्यादा विकेट लेने वाले बॉलर हैं, उनमें से जो बॉलर आपको इस बार World Cup खेलता हुआ दिखेगा। जी हाँ, उस वो पूरी टीम जो World Cup में जा रही है उसमें Kuldeep Yadav एक ऐसा नाम है जिसने इस साल सबसे ज्यादा विकेट ली है। और उसके बाद shardul thakur एक ऐसा नाम है जो 2019 World Cup के बाद अब तक सबसे ज्यादा विकेट ली है इंडियन में से। तो ऐसे ऐसे बड़े बड़े रिकॉर्ड लेने के बाद क्यों हम ये सवाल ना करें कि क्या इंडियन बॉलर्स अभी एट दिस मोमेंट सबसे ज्यादा खतरनाक बॉलिंग लाइनअप में है। उसके बाद अगर मैं आपको सिराज के बारे आज के वापस से मैच में लेकर चलता हूं तो सिराज इकलौते ऐसे बॉलर बन गए जिन्होंने, इकलौते ऐसे इंडियन बॉलर बन गए जिन्होंने एक ओवर में चार विकेट लिए और उन्होंने उसमें सिर्फ एक चौका खाया था। हालांकि जैसा मैंने आपको बताया कि शुरू के 16 बॉलों में उन्होंने एक भी चौका नहीं दिया था। अगर मैं आपको थोड़े से स्टैट्स की तरफ लेकर चलूं तो सिराज ने 13 मैचों में 29 विकेट लिए हैं। जी हाँ, मैं इस साल की बात कर रहा हूं, बीते 13 मैच जो उन्होंने खेले हैं उस 13 मैच में 29 विकेट लिए हैं। Kuldeep Yadav ने 15 मैचेस में 31 विकेट लिए हैं। और अगर shardul thakur की बात करूं तो 8 ओडीआई मैचेस में उन्होंने 15 विकेट लिए हैं। और उसके बाद मोहम्मद शमी जिनका आईपीएल सीजन बहुत ही ज़बरदस्त रहा था, हालांकि उसके बाद जिस तरह से हमने मैचेस देखे हैं कहीं ना कहीं शमी को शायद इस वजह से मौका नहीं मिल पाया क्योंकि स्पिन ट्रैक था या फिर कहीं ना कहीं ये इंडियन इंडियन की जो मैनेजमेंट थी वो बैटिंग डेप्थ के लिए shardul thakur को इंक्लूड कर रही थी, उनकी ऑलराउंड परफॉर्मेंस की वजह से उनको इंक्लूड कर रही थी, तो शमी को ज़्यादा मैचेस ओडीआई में खेलने के मौका नहीं मिला। इस वजह से शायद शमी उतना परफॉर्म नहीं कर पाए, लेकिन जहां जहां और जब जब उनको मौका मिला उन्होंने परफॉर्मेंस बहुत अच्छी दी है। और चाहे हम रविंद्र जडेजा की बात करें जो खैर अपने आप में ही ओवरऑल ऑलराउंडर परफॉर्मेंस हर जगह देते हैं, तो जिस जगह पर आपको स्पिन मिल जाती है उस जगह जडेजा से बेहतर शायद कोई बॉलर आपको मिल नहीं पाता है। तो चाहे हम स्पिन की बात करें या फिर पेसर्स की, ऐसा हम क्या ये ऐसा कहना सही होगा कि odi world cup से पहले हमारे पास हमारा बेस्ट बॉलिंग यूनिट मिल गया है। और सिर्फ बॉलिंग यूनिट नहीं, जब बॉलिंग यूनिट की बात कर रहा हूं तो एक झलक हम बैटर्स की तरफ भी देख लेते हैं, क्योंकि बात करें rohit sharma की या बात करें Virat Kohli की या बात करें आप शुभमन गिल की, क्योंकि शुभमन गिल ने इस साल सबसे ज्यादा रन स्कोर करे हैं। Virat Kohli का हाल ही में एक सेंचुरी आई है, rohit sharma की back to back half centuries आई है और उसके बाद KLrahul ने अपनी रिकवरी के बाद एक सेंचुरी लगाई है। तो ये जो पूरा पूरी की पूरी यूनिट हमें दिख रही है, क्या ये यूनिट World Cup के लिए तैयार है? क्या हमारे बॉलर्स World Cup के लिए तैयार हैं? खैर ये क्वेश्चन का जवाब तो हमें World Cup में ही मिलेगा, या हो सकता है इसका जवाब हमें कहीं ना कहीं ऑस्ट्रेलिया सीरीज में ही मिल जाए, जो ऑस्ट्रेलिया सीरीज हमें आने वाले फ्राइडे से स्टार्ट होने वाली है सितंबर 22 से। ये देखना बहुत ही इंटरेस्टिंग रहने वाला है। लेकिन जहां तक जहां से हमें अभी दिख रहा है, ये बिल्कुल दिख रहा है कि हमें अपनी 11 बिल्कुल मिल चुकी है World Cup के लिए। ये देखना बहुत ही इंटरेस्टिंग रहने वाला है कि क्या Asia Cup में जो हमें 11 देखने को मिली थी उसी 11 के साथ हम खेलेंगे। हालांकि एक अक्षर पटेल हैं जो इंजर्ड हो गए हैं, लेकिन उनकी जगह पर आज वॉशिंगटन सुंदर आए थे, जिनको खैर मौका तो नहीं मिला खेलने का, लेकिन वर्ल्ड Asia Cup के फाइनल मैच जिस तरह से हुआ वहां पर हमें लगा भी नहीं कि मौका मिलने की ज़रूरत थी। मियाँ जी का जो मैजिक चला उसके बाद। खैर हमें कमेंट सेक्शन में ये ज़रूर बताइएगा कि आपको क्या लगता है इंडिया की ये जो बॉलिंग लाइनअप है, क्या ये वाकई एक लीथल बॉलिंग लाइनअप हो चुकी है? हमारे चैनल को अगर आपने अब तक सब्सक्राइब नहीं करा है तो हमें ज़रूर सब्सक्राइब कर दें।